Rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से जो वन रक्षक का पेपर हुआ था वो पेपर इस वीडियो में हम देखेंगे, सोल्व करेंगे। और ये पेपर आने वाली जो सीईटी का एग्जाम है उसके लिए और रीट मेंस का जो पेपर होने वाला है उन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और जो Rajasthan gk के क्वेश्चन है वो वाले देखेंगे और एक इसमें आप करंट के क्वेश्चन भी देखने वाले हैं। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और ये जो पेपर हुआ था वो आपका 12 नवंबर 2022 को फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है ये। और इसमें जब हम आंसर बताएंगे आपको जो फाइनल आंसर की आई थी वो वाले आंसर की के आधार पर इसमें आपको आंसर बताए जाएंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और इसके महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपके करंट का है। उस समय करंट का क्वेश्चन था ये कि अगस्त 2022 में Rajasthan उच्च न्यायालय का कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश किसको नियुक्त किया गया। ठीक है, तो इसमें आपको कार्यवाहक के रूप में आपको बताने, एक्टिंग चीफ जस्टिस के रूप में। तो इसका जो सही आंसर है वो आपके मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव है। ये Rajasthan के लास्ट के महीनों में दो बार कार्यवाहक सीएम के चीफ जस्टिस के रूप में रह चुके हैं। इसका आंसर हो जाएगा आपका मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव। अगला प्रश्न है आपके, Rajasthan सरकार द्वारा वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना में 2022 में संशोधन करते हुए वरिष्ठ नागरिक में सहायक ले जाने के लिए उम्र 65 के स्थान पर जो कितनी पढ़ी जानी चाहिए, तो 65 के स्थान पर अब उसको 70 पढ़ी जानी चाहिए। इसका आंसर हो जाएगा आपके 70। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है 33 नंबर, जुलाई 2022 में Rajasthan सरकार ने किस देश के साथ, किस देश की 11 कंपनियों के साथ में जो एमओयू पर हस्ताक्षर किए जिसमें 1338 करोड़ रुपए का निवेश होगा। तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं। इसका जो सही आंसर है वो आपके हो जाएगा जापान। नेक्स्ट आपके अड़तीस चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना के संबंध में। तो ये आपकी कक्षा 1 से लगा के 8वीं तक के बच्चों को निःशुल्क जो दूध हफ्ते में 2 दिन जो दूध उपलब्ध करवाना। पहले जो टाइम निश्चित था, मतलब समय निश्चित था, वो मंगलवार और शुक्रवार निश्चित किया गया था, लेकिन थोड़े ही दिन पहले सरकार ने आदेश निकाल के इस मंगलवार के स्थान पर एक दूसरा वार निश्चित कर दिया है। आपको पता हो तो कमेंट करके बता। अगला प्रश्न आपका ये 35 नंबर है। इसमें पूछा गया है कि जून 2022 में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किन जिलों में एक एक राजकीय विद्यालय का नामकरण स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर करने का प्रस्ताव का अनुमोदन किया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपके, एक तो ये जो जिला है एक एक राजकीय विद्यालय में एक जो गवर्नमेंट स्कूल है उसका नाम है स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर करने का प्रस्ताव दिया। तो इसका आंसर हो जाएगा जय जोधपुर और डूंगरपुर। सही आंसर इसका सेकंड ऑप्शन है जोधपुर और डूंगरपुर। 36 नंबर क्वेश्चन है, मार्च 2022 में आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत आयोजित कार्यक्रमों को सांस्कृतिक मंत्रालय की पोर्टल पर अपलोड करने के मामले में Rajasthan का स्थान कौन सा है। तो Rajasthan का जो स्थान है वो उसमें चौथा स्थान, इसका आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन चौथा स्थान।
सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि मई 2022 में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आरईवीपी नीति का मंजूरी दे दी है। तो इसमें ये आरईवीपी में ई का अर्थ क्या है? तो ई का अर्थ है ये इलेक्ट्रिक, ई का अर्थ क्या है? ये इलेक्ट्रिक है। ये मई 2022 में आरईवीपी को मंजूरी दी थी, जिसमें आपका जो वी है, ई है, इसका मतलब ये इलेक्ट्रिक है। नेक्स्ट है अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान के किस स्थान पर भारत सरकार की गोबरधन योजना के तहत एचपीसीएल ने गोबर से संपीड़ित बायोगैस परियोजना की शुरुआत की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपके सांचौर जालोर, और सांचौर को राजस्थान का पंजाब कहा जाता है। अगला प्रश्न आपके उनचालीस नंबर, आरटीआई पोर्टल 2.0 किस आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये जो पोर्टल लॉन्च किया गया था आरटीआई पोर्टल 2.0, ये राज्य सूचना आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न आपके 40 नंबर है, राजस्थान सरकार ने मुख्यमंत्री राजस्थान आर्थिक परिवर्तन सलाहकार परिषद का कार्यकाल कब तक इसमें बढ़ा दिया गया है? तो ये जो कार्यकाल बढ़ाया गया है वो दिसंबर 2023 तक इसमें बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके इकतालीस नंबर है, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। पहला, इसमें महाधिवक्ता को राज्य की विधानसभा की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है, ये तो सही बात है। और दूसरा है कि उसे राज्य की विधानसभा में वोट करने का भी अधिकार है, तो ये गलत बात है, उसको वोट करने का अधिकार नहीं है। तो इसमें पहला सही है और दूसरा गलत है, यानी कि कथन एक इसमें सही हो जाएगा। तो पहला इसमें सही है, कथन एक सही है। अगला प्रश्न है बयालीस नंबर, कौन राजस्थान के प्रथम विपक्ष के नेता थे? विधानसभा के जो प्रथम विपक्ष के नेता थे वो कौन थे? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपके जसवंत सिंह। ये राजस्थान के प्रथम विधानसभा के विपक्ष के नेता थे। अगला प्रश्न है तैंतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा ग्राम सभा का कार्य नहीं है? इनमें से कौन सा ग्राम सभा का कार्य नहीं है? तो देखो जनजाति कल्याण होता है और ये ग्रामीण स्वास्थ्य भी होता है, जल योजना भी होती है, लेकिन जनसंख्या जनगणना का जो कार्य है वो ग्राम सभा का नहीं होता। तो डी वाला उत्तर अपना सही आंसर हो जाएगा, ये वाला आंसर अपना करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है आपके चौवालीस नंबर, राजस्थान के मुख्यमंत्री जिनका जन्म जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर हुआ था तो वो है अपने वसुंधरा राजे सिंधिया। ये राजस्थान की दो बार सीएम रह चुकी हैं। अगला प्रश्न आपका पैंतालीस नंबर है, राजस्थान के किस जिले में सबसे अधिक विधानसभा सीटें हैं? तो ये हो जाएगी आपके जयपुर में सबसे ज़्यादा विधानसभा सीटें हैं। छियालीस नंबर है, उदयपुर राज्य का राजस्थान में विलय कब हुआ था? तो उदयपुर राज्य का राजस्थान में विलय हुआ था तीसरे चरण में, संयुक्त राजस्थान जो बना था उसमें 18 अप्रैल 1948 को। इसका जो उद्घाटन किया गया था वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। और अगला प्रश्न आपके ये है कि चावंड महाराणा प्रताप की राजधानी कितने वर्षों तक रही? चावंड महाराणा प्रताप की राजधानी कितने वर्षों तक रही? तो ये राजधानी बनती है पंद्रह में।
ठीक है, और महाराणा प्रताप का जो निधन होता है वो <clears throat> पंद्रह सौ सत्तानवे में होता है। माइनस करेंगे तो सात में से पाँच गए तो दो और नौ में से आठ गया तो एक। कितने वर्षों तक? बारह वर्षों तक ये राजधानी रही। अब आपको पूछ ले कि मेवाड़ की राज, ये चावंड मेवाड़ की राजधानी कितने वर्षों तक रही, तो आप बताना इसका उत्तर कमेंट करके कितने वर्षों तक रही थी। निमाड़ी उपबोली है, तो निमाड़ी किसकी उपबोली है? तो निमाड़ी ये मालवी की उपबोली है, निमाड़ी मालवी की उपबोली है। अगला प्रश्न ये उनपचास नंबर है, कौन सा अभिलेख महाराणा कुंभा के लेखन पर प्रकाश डालता है? तो इनमें से वो अभिलेख बताना है जो महाराणा कुंभा के प्रकाश पर, लेखन पर जो प्रकाश डालता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति। फर्स्ट ऑप्शन इसका कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति। नेक्स्ट आपके पचास नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है कि लूणी नदी के किनारे स्थित बागोर, ये गलत हो जाएगा। बागोर सभ्यता से पशुपालन के अवशेष तो प्राप्त हुए, लेकिन ये लूणी नदी नहीं है, ये कौन सी नदी है? कोठारी नदी है। तो ये पहला तो गलत है इसमें। तो आहार सभ्यता स्थल का संबंध नवपाषाण काल से है, ये सही बात है। और कालीबंगा में दुर्ग तथा निचला नगर दोनों प्राचीर युक्त मिले हैं। तो इसमें ये वाला सही हो जाएगा कि केवल आपका जो ये तीसरा भी, दूसरा भी गलत है इसमें। इसका जो सही आंसर है केवल तीन वाला सही है, ये वाला कि दुर्ग का निचला नगर दोनों प्राचीर जो युक्त मिले हैं। तो इसका सही आंसर माना केवल तीसरा ऑप्शन। अगला प्रश्न है इसमें आपके इक्यावन नंबर में गलत युग्म को चयन करना है। एक तरफ छतरी है, एक तरफ उसके स्थान का नाम है, कौन सा इसमें गलत है वो बताना है। देखो चौरासी खंभों की छतरी कोटा में नहीं है, ये एक तो ये गलत है। ब्राह्मण देवता की छतरी मंडोर में है, सही बात है। और मामा भांजा की छतरी ये जयपुर में नहीं, ये गलत है, ये जोधपुर के मंडोरगढ़, ये मेहरानगढ़ दुर्ग में है। तो ये अपना तीसरा और एक पहला गलत है। बाकी पृथ्वीराज की छतरी कुंभलगढ़ दुर्ग में है, ये उड़ना राजकुमार की छतरी है जो कुंभलगढ़ दुर्ग में स्थित है। तो एक तो आपके पहला गलत है और एक आपके इसमें तीसरा गलत है। पहला और तीसरा आपके ऑप्शन नंबर दो में दे रखा है। अगला प्रश्न है कि सुदर्शनगढ़ का किला किसको कहा जाता है? तो ये जो जयपुर का नाहरगढ़ दुर्ग है इसको सुदर्शनगढ़ कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि भारतीय प्राचीन लिपिमाला के प्रसिद्ध लेखक कौन है? तो वो हो जाएंगे आपके पंडित गौरीशंकर हीराचंद ओझा, जिनका जो जन्म है वो सिरोही के रोहिड़ा ग्राम में हुआ था। सिरोही के रोहिड़ा ग्राम में हुआ था। और रोहिड़ा Rajasthan का राज्य पुष्प भी है, ये भी आप इसको याद कर लें। नेक्स्ट है चार चौमा का जो शिव मंदिर है वो Rajasthan के किस जिले में स्थित है? चार चौमा का शिव मंदिर ये कोटा जिले में आता है और किस काल का है ये? ये गुप्तकालीन है। चार चौमा का जो शिव मंदिर वो गुप्त काल के शिव मंदिर है।
फिर आपका अगला प्रश्न ये पचपन नंबर, इसमें आपको कालानुक्रम में युद्धों को जमाना है। सबसे पहले बात करें तराइन के प्रथम युद्ध की, ये ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था। हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था वो पंद्रह सौ छिहत्तर को हुआ था और दिवेर का जो युद्ध हुआ था वो पंद्रह सौ बयासी को हुआ था। और फिर बात करें गिरिसुमेल के युद्ध की, ये हुआ था आपका पंद्रह सौ चौवालीस में। ये पाँच जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस को गिरिसुमेल का युद्ध हुआ था। अब इनको कालानुक्रम में सही जमाना है तो सबसे पहले तो आता आपके तराइन का युद्ध, तो एक नंबर सबसे पहले आएगा। फिर इसके बाद में आएगा आपका ये चौवालीस वाला, तो गिरिसुमेल का युद्ध चौथे नंबर पे, तो फिर आएगा आपका चौथा नंबर, फिर तीसरे दूसरे नंबर का आ जाएगा और फिर आपका तीसरे नंबर का आ जाएगा। तो एक चार दो तीन, एक चार दो तीन अपना दूसरा ऑप्शन है। अगला प्रश्न आपका ये है कि जवाहर जी और डूंग जी किस जिले के थे? तो ये सीकर जिले के निवासी थे। ठीक है, पाटोदा सीकर के ये आंसर हो जाएगा इसका छप्पन का सी। सत्तावन नंबर क्वेश्चन है कि मीणा क्षत्रिय सभा की स्थापना कब हुई थी? तो मीणा क्षत्रिय सभा की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ तैंतीस में हुई थी। कब हुई थी ये? उन्नीस सौ तैंतीस में। इसका सही आंसर हो जाएगा आपके उन्नीस सौ तैंतीस। अगला प्रश्न है, राव बीका ने किस वर्ष में बीकानेर की स्थापना की थी? तो राव बीका ने बीकानेर की स्थापना चौदह सौ अट्ठासी को हुई थी बीकानेर की स्थापना, और उस दिन अक्षय तृतीया थी, उस दिन अक्षय तृतीया थी। तो ये भी प्रश्न आ सकता है कि बीकानेर अपना स्थापना दिवस किस त्योहार के दिन मनाता है? तो अक्षय तृतीया, और अक्षय तृतीया Rajasthan में अबूझ सावा के रूप में होता है, यानी कि बहुत सारे जो बाल विवाह है वो इस अक्षय तृतीया के दिन होते हैं। आप कमेंट करके बताना कि अक्षय तृतीया का जो त्यौहार है या दिन है वो किस महीने में आता है। बेणेश्वर का मेला कब लगता है? तो बेणेश्वर का मेला ये माघ पूर्णिमा को लगता है। इसका आंसर हो जाएगा माघ पूर्णिमा। बेणेश्वर ये डूंगरपुर जिले की जो आसपुर तहसील उसका नवाटपुरा गांव में इनका मेला लगता है। इसका आंसर हो जाएगा आपके माघ पूर्णिमा। तारा शर्मा किस नृत्य की प्रसिद्ध कलाकार है? तो ये आपके भवी नृत्य की प्रसिद्ध कलाकार है। जबकि तेरह ताली की हो जाएगी वो आपकी मांगीबाई कामड़ हो जाएगी, मांगीबाई जो कि तेरह ताली नृत्य की नृत्यांगना है। नेक्स्ट है हरिकेली क्या है? तो हरिकेली एक विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा लिखा गया एक नाटक है और विग्रहराज चतुर्थ का दूसरा नाम मिलता है बीसल देव, बीसल देव। अगला प्रश्न है कि लालनाथ जी किस संप्रदाय से संबंधित है? तो इनमें से जो लालनाथ जी हैं वो जसनाथी संप्रदाय से संबंधित हैं। इसका आंसर हो जाएगा जसनाथी संप्रदाय। बिलाड़ा का संबंध कौन सी लोक देवी से है? तो आई माता का संबंध बिलाड़ा से है। आई माता बिलाड़ा से संबंधित है। इनका जो मंदिर में जो इनका दीपक है उनकी दीपक से लो से इनकी केसर टपकती हैं और सिरवी जाति की ये लोक देवी है, कुल देवी है। खुंगाली आभूषण किस बाग में पहना जाता है? तो खुंगाली जो आभूषण है वो गले में पहना जाता है।
अगला प्रश्न आपके ये पैंसठ नंबर है, ये निसारदीन और साहिबदीन ये दोनों चित्रकला की किस चित्रकला शैली से संबंधित है? तो ये मेवाड़ से संबंधित है। सभी को पता होगा रागमाला से संबंधित है ये। रागमाला मेवाड़ के अमर सिंह के समय में होती है। अगला प्रश्न आपके कि पन्ना मीणा कुंड कहाँ स्थित है? ये आपके जयपुर के नाहरगढ़ के पास में स्थित है। जयपुर के नाहरगढ़ में पन्ना मीणा का दुर्ग उसके पास में। राजस्थान की कौन सी झील को रामसर वेटलैंड कन्वेंशन में शामिल किया गया है? तो सांभर हो जाएगी ये। पुरातात्विक स्थल और नदी कौन सा सुमेलित नहीं है? तो जोधपुरा साबी सही है और कालीबंगा घग्गर सही है और ओजियाना खारी नदी सही है। ओजियाना भीलवाड़ा में आता है खारी नदी के किनारे। ये बालाथल गलत हो जाएगा कांतली नदी के किनारे। तो कौन सी सभ्यता है? कांतली नदी के किनारे सीकर की जो गणेश्वर सभ्यता है वो आती है। अगला प्रश्न देखते हैं इसमें, किस लोक देवता का जो मंदिर है वो लूणी नदी के किनारे है? तो बाड़मेर में है मल्लीनाथ जी का मंदिर लूणी नदी के किनारे। रागमाला किस शैली का प्रसिद्ध चित्र? अभी हमने ऊपर चर्चा की थी जब वो निसारदीन और साहिबदीन का जो नाम आया था, निसारदीन और साहिबदीन, तो साहिबदीन और निसाबदीन दोनों ही निस, निसारदीन ये दोनों ही आपके मेवाड़ चित्र शैली से संबंध रखते हैं। उसमें भी ये चावंड शैली से संबंधित है ये रागमाला। इसका आंसर हो जाएगा आपके सी वाला रागमाला। आगी बाण के संपादक कौन थे? तो आगी बाण ये एक महाराणा ये जयनारायण व्यास के द्वारा संपादित था। आगी बाण राजस्थान का एक पत्र था, समाचार पत्र। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। इसमें क्या दे रखा है? पर्यटन केंद्र और जिला दे रखा है। तो जसवंत थड़ा जो है आपके जोधपुर से संबंधित है। लालगढ़ महल आपके बीकानेर में आते हैं। फूल सागर ये बूंदी में है, जबकि जगदीश मंदिर उदयपुर में है। नेक्स्ट है राजस्थान की एसडीजी, राजस्थान की एसडीजी जो रिपोर्ट है वो किसके द्वारा तैयार की जाती है, किसके द्वारा जारी की जाती है? तो ये जो रिपोर्ट जारी की जाती है वो आर्थिक और सांख्यिकी निदेशालय के द्वारा जारी की जाती है। नेक्स्ट है फिर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की अवधि कितनी है? तो पाँच साल हो जाएगी, इसकी अवधि पाँच साल है। आपको जलवायु के संबंध में निम्नलिखित कथनों को सही कूट का चयन करना है कि राजस्थान में पश्चिम पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ने पर, पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ने पर और दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा घटती है, तो ये बिल्कुल सही बात है। रेत की अधिकता के कारण दैनिक और वार्षिक तापांतर अधिक पाया जाता है, ये भी सही है। और ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान उनपचास डिग्री तक पहुंच जाता है, ये भी सही है। तो इसका कथन एक दो तीन तीनों ही सही है। अगला प्रश्न आपकी ये सैंतीस छिहत्तर नंबर है, बिलों में जो फेंटा है वो क्या है? तो फेंटा जो होता है वो एक सिर का पगड़ी होता है।
सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कूट का चयन कीजिए। लूणी बेसिन गोड़वाड़ प्रदेश के नाम से भी जानी जाती है, सही बात है ये तो। गिरवा उदयपुर बेसिन की विशिष्ट आकृति है जो कि मेवाड़ प्रदेश में स्थित है, ये भी सही है। और गग्गर का मैदान चूरू जिले में आता है तो गलत हो जाएगा। गग्गर का मैदान हनुमानगढ़ और गंगानगर जिले में आता है, तो पहला और दूसरा इसमें सही है। ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, पहला और दूसरा सही है। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि सांसी जनजाति के लोग राजस्थान के किस जिले में मुख्य रूप से पाए जाते हैं? तो सांसी जनजाति के जो लोग हैं वो राजस्थान के भरतपुर जिले में पाए जाते हैं। सही आंसर हो जाएगा इसका भरतपुर। 79 नंबर क्वेश्चन में कौन सा सुमेलित नहीं है? ए डब्ल्यू सीकर चूरू यही गलत हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है। बाकी B W H W Barmer और जालोर है, B W H W B S H W में तो बाड़मेर जालोर है और बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू में जैसलमेर और पश्चिम बीकानेर आएगा। सी डब्ल्यू जी में आपके अरावली के दक्षिण पूर्वी क्षेत्र आएगा, तो आपका जो पहला है वो गलत हो जाएगा। ए डब्ल्यू तो दक्षिण राजस्थान में पाया जाता है, डूंगरपुर बांसवाड़ा वाला। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम इसमें, ये रहा अगला क्वेश्चन की गौवंश की कौन सी नस्ल को मालानी कहा जाता है? तो मालानी किसको कहा जाता है? थार पार्कर की जो नस्ल है उसको मालानी के नाम से जाना जाता है। और अगला प्रश्न है कि आनंदपुर भूकिया और तीमारन माता का प्रसिद्ध स्थान है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये स्वर्ण निक्षेपों के लिए प्रसिद्ध है। 81 का आंसर हो जाएगा सी, स्वर्ण, सोने के भंडार यहाँ पे एक तो आनंदपुर भूकिया में और एक तीमारन माता में, ये दोनों ही साउथ दक्षिण में बांसवाड़ा जिले के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है बयासी नंबर, कोटा बूंदी झालावाड़ में कौन सी मृदा पाई जाती है? तो कोटा बूंदी और झालावाड़ जिले में ये जो हाड़ौती का इलाका है यहाँ पर जो मृदा पाई जाती है वो मध्यम काली मृदा पाई जाती है। 83 नंबर क्वेश्चन है कि आजम और जाजम प्रिंट राजस्थान की किस जिले की पहचान है? तो ये अपने चित्तौड़गढ़ जिले की पहचान है, आजम और जाजम। इसमें भी ये जो जाजम है, आजम है, ये आपके अकोला से प्रसिद्ध है। अकोला ये एक यहाँ पर है जो दाबू प्रिंट के लिए ये जाना जाता है, छिप्पो का अकोला। चौरासी नंबर क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के निम्न में से किस जिले का जीरो से छः आयु का निम्नतम लिंगानुपात है? सबसे कम लिंगानुपात किस जिले का है? तो ये सबसे कम है झुंझुनू जिले का। जीरो से छः में सबसे कम है झुंझुनू जिले का, जबकि सबसे ज़्यादा किसका है? बांसवाड़ा के। और जीरो से छः का जो लिंगानुपात है वो आठ सौ अट्ठासी है। अगला प्रश्न है कि राजस्थान के किस जिले को ब्लैक पॉटरी फूलदानों, प्लेटों और मटकों के लिए प्रसिद्ध है? तो ब्लैक पॉटरी के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो ब्लैक पॉटरी के लिए कोटा प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में राजस्थान सरकार द्वारा तेंदुए के संरक्षण के लिए पायलट प्रोजेक्ट शुरू किए गए, तो इस पायलट प्रोजेक्ट में राजस्थान का कौन सा स्थान जो शामिल नहीं है? तो देखो इसमें ये जयसमंद तो शामिल है, जयसमंद अभ्यारण्य उदयपुर और रावल, ये कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, रावली टोडगढ़ अभ्यारण्य ये भी शामिल है इसमें, और झालाना अमागढ़ ये भी इसमें शामिल है जयपुर वाला। लेकिन ये मनसा माता जो संरक्षण रिजर्व है झुंझुनू का, ये इसमें शामिल नहीं है। तो अपना आंसर क्या होगा इसमें? चौथा ऑप्शन मनसा माता वाला। अगला क्वेश्चन आपके है, ये 87 नंबर है, एक तरफ परियोजना दे रखी है और एक तरफ आपको स्थान दे रखे हैं, इसमें आपको मिलान करना है, ठीक है। 87 में आपको इसमें मिलान करना है। तो देखो सिद्धमुख परियोजना आपके हनुमानगढ़ और चूरू जिले की है, सिद्धमुख तो हनुमानगढ़ और चूरू जिले की है। और नर्मदा जो है आपके, ये नर्मदा नहर परियोजना आपके बाड़मेर और जालौर जिले से संबंधित है। जवाई परियोजना पाली जिले से संबंधित है और जाखम बांध आपका प्रतापगढ़ से संबंधित है। नेक्स्ट है, मार्च 2018 में स्थापित Rajasthan में पहले मेगा फूड पार्क के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इसका उद्घाटन केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्री है, उद्योग मंत्री है हरसिमरत कौर बादल के द्वारा किया गया था। हाँ ये सही है, इसका उद्घाटन जो इन्हीं के द्वारा किया गया था। और इसका जो स्मार्ट मेगा फूड पार्क के नाम से जाना जाएगा तो ये गलत है, स्मार्ट नहीं है वो, ग्रीन मेगा फूड पार्क है, ग्रीन मेगा फूड पार्क के नाम से इसको जाना जाएगा। रूपनगढ़ अजमेर में स्थित है, ये सही है। तो एक तो आपका पहला सही है और एक आपके तीसरा सही है, तो एक और तीन आपके स वाले ऑप्शन में सही हो जाएगा। तो ये रूपनगढ़ वैसे सलामाबाद आपको पता होगा, ये निम्बार्क संप्रदाय की प्रधान पीठ है यहाँ पे रूपनगढ़ नदी के किनारे सलामाबाद अजमेर में। पटेलिया, लालर, मूमल और बिछियो ये क्या है? तो ये सभी जो है वो आपके लोकगीत हैं जो कि मेवाड़ क्षेत्र में गाए जाते हैं। मेवाड़ी लोकगीत ये सभी पटेलिया, लालर, मूमल, बिछियो लोकगीत के रूप में इनको जाना जाता है। कर्नल टोड ने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा था? तो कर्नल टोड ने मेवाड़ का जो मैराथन कहा था वो दिवेर के युद्ध को कहा था। जबकि थर्मोपली किसको कहा था? ये कहा था हल्दीघाटी के युद्ध को। और इसको गोगुंदा का युद्ध किसने कहा था? हल्दीघाटी के युद्ध को गोगुंदा का युद्ध किसने कहा था? तो बदायूनी ने कहा था। अगला प्रश्न आपके 91 में है, सम्राट अकबर ने किस संत को फतेहपुर सीकरी में आमंत्रित किया था? तो ये दादू दयाल को आमंत्रित किया था पंद्रह सौ पिचासी के लगभग में। 92 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, आमेर के जयसिंह प्रथम को मिर्जा राजा की उपाधि किसने दी थी? आमेर के जयसिंह प्रथम को मिर्जा राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा शाहजहाँ। मिर्जा राजा की उपाधि शाहजहाँ के द्वारा दी गई थी। <clears throat> लसाड़िया का पठार किस स्थान पर स्थित है? तो लसाड़िया का जो पठार है वो उदयपुर जिले में स्थित है। सही आंसर हो जाएगा इसका उदयपुर। 94 नंबर है, जयपुर मेट्रो रेल ने व्यावसायिक सेवाओं का शुरुआत कब की? तो ये 2015 से की थी। महान सीमा भ्रंश Rajasthan के किस भाग में मिलता है? तो ये दक्षिण और पूर्वी भाग में मिलता है, दक्षिण और पूर्वी भाग में।
अगला प्रश्न आपके 96 नंबर है, कौन सा वित्तीय संस्थान Rajasthan के हस्तशिल्प विकास के लिए उत्तरदायी है? हस्तशिल्प के लिए जो उत्तरदायी है वो राजसिको है। कौन है इसमें? राजसिको। Rajasthan में जो प्राचीन भारत का टाटा नगर किसको कहते हैं? तो रेड को कहा जाता है। रेड जो प्राचीन भारत का टाटा नगर कहलाता है। Rajasthan के निम्नलिखित जिलों की पूर्व से पश्चिम, इधर से इधर बतानी आपको इसमें, तो सबसे पहले आएगा इसमें आपका धौलपुर, फिर आएगा आपका अजमेर, फिर तीसरे नंबर पे पाली है और चौथे नंबर पे आपका जैसलमेर है। तो एक दो तीन चार आ जाएगा, एक दो तीन चार पहला ऑप्शन 98 में। एक मिनट, पूर्व से पश्चिम में थोड़ा सा इसमें ये एक दो तीन चार नहीं होगा, ये चार तीन दो और एक होगा, चार तीन ये आपके तीसरे ऑप्शन में दे रखा है। फिर आपका अगला प्रश्न है, पंजाब शाह का उर्स कहाँ मनाया जाता है? तो पंजाब शाह का उर्स ये ढाई दिन का उर्स होता है, अजमेर में लगता है, ढाई दिन का झोंपड़ा अजमेर में स्थित है। नेक्स्ट है, Rajasthan के लिए कहावत है अकाल से संबंधित कि तीजो कुरियो और आठों काल, इसमें ये कुरियो का मतलब क्या है? तो वो है अर्धकाल। कुरिया का मतलब होता है अर्धकाल। अब कुछ साइंस के क्वेश्चन भी देख लेते हैं। तो रडार का आपको पूरा नाम बताना है, तो ये हो जाएगा, रडार का पूरा नाम है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। इसका सही आंसर आपके रडार का पूरा नाम है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, ये रडार का पूरा नाम है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका first option radio detection and ranging. सत्रह नंबर है, वैज्ञानिक देखा और उससे संबंधित खोज आपको बतानी है कि गोल्डस्टीन, ये इस गोल्डस्टीन ने किसकी खोज की, चैडविक ने किसकी की, थॉम्सन ने और डॉल्टन ने। तो डॉल्टन का तो है परमाणु सिद्धांत और ये जे जे थॉम्सन का है इलेक्ट्रॉन वाला। फिर बचा हुआ है जेम्स चैडविक, ये न्यूट्रॉन है, और फिर गोल्डस्टीन के द्वारा प्रोटॉन हो जाएगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट। देखो आपकी ये प्रोटॉन है गोल्डस्टीन और चैडविक है न्यूट्रॉन, तो पहला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जल शुष्कक का सबसे अच्छा उदाहरण है? जल शुष्कक का सबसे अच्छा उदाहरण कौन सा है? तो वो हो जाएगा आपका सिलिका जेल। अगला प्रश्न है कि कथन एक और कथन दो में मिट्टी का तेल और पिघला मोम जलने के समय वाष्पित होकर ज्वाला का निर्माण करते हैं, और कथन दो है ज्वाला पदार्थ पदार्थ जो जलने के समय वाष्पित होते हैं वो ज्वाला देते हैं। इनमें से कौन सा कथन सही है? तो दोनों ही कथन वैसे तो सही है, कथन सेकंड कथन एक का सही स्पष्टीकरण है, तो पहला ऑप्शन इसमें सही आंसर होगा। बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बीसवां प्रश्न है कि हल्दी के किस भाग से हल्दी पाउडर प्राप्त किया जाता है? तो सूखे प्रकरण से हल्दी को प्राप्त किया जाता है। बीस का सही आंसर हो जाएगा आपके ठीक है ए। इक्कीस नंबर की कैल्शियम परमाणु क्रमांक बीस है और आर्गन का परमाणु क्रमांक अठारह है, दो तत्व हैं और दोनों ही तत्वों का द्रव्यमान है आपके चालीस है, तो इन तत्वों को क्या कहा जाएगा? इनको कहा जाएगा समबारिक। क्या कहेंगे हिंदी में? समबारिक, यानी कि आइसोबार इनको कहा जाएगा, आइसोबार समबारिक।
अगला प्रश्न आपके इसमें, मिर्च का तीखापन किसके कारण होता है? तो मिर्च का जो तीखापन होता है वो कैप्साइन के कारण होता है। सही आंसर हो जाएगा इसका कैप्साइन। ठीक है, अगला प्रश्न आपका ये, लाइकोपिन तो टमाटर में होता है, कैरोटीन गाजर में होता है। अगला प्रश्न है, पायरेलियोमीटर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो पायरेलियोमीटर का प्रयोग जो किया जाता है वो सौर विकिरण के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? ये सौर विकिरण मापने के लिए इसका उपयोग, पायरेलियोमीटर का उपयोग किया जाता है। कौन सा मानव शरीर का एक अवशेषी अंग है? तो इनमें से जो अवशेषी अंग है वो अक्कल दाढ़ हो जाएगा। अक्कल दाढ़ एक अवशेषी अंग के रूप में जाना जाता है। संचार में प्रयुक्त होने वाला फाइबर ऑप्टिक्स केबल किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये सिद्धांत, ये जो सिद्धांत है वो आपका total internal reflection of light हो जाएगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। फिर उच्च सीटेन संख्या लेकिन निम्न ऑक्टेन संख्या वाला ईंधन किस इंजन के लिए आदर्श है? तो ये जो आदर्श होता है वो डीजल इंजन के लिए आदर्श होता है। संवेग का आपको एसआई मात्रक बताना है। संवेग का एसआई मात्रक होता है किलोग्राम इंटू मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन सही है, किलोग्राम इंटू मीटर प्रति सेकंड, फर्स्ट ऑप्शन। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, पेट्रोल में एथिलीन डाइब्रोमाइड मिलाने पर क्या होता है? पेट्रोल में एथिलीन डाइब्रोमाइड मिलाने पर क्या होता है? तो इसमें लेड ऑक्साइड के विलोपन में सहायता मिलती है। तो सही आंसर हो जाएगा इसमें आपके लेड ऑक्साइड के विलोपन में सहायता मिलती है। फिर आपका उनतीस नंबर क्वेश्चन है, पायस के कुछ गुण हैं। पायस प्रकाश प्रकीर्णन करते हैं इसलिए ये टिंडल प्रभाव को दर्शाते हैं। तेलीय पायस जलीय पायस की अपेक्षा अधिक विस्कस यानी कि चिपचिपे होते हैं। इसमें से कौन सा कथन सही है? वो सही कथन का आपको इसमें चयन करना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पहला भी सही है और दूसरा भी सही है। नेक्स्ट है, तनाव विकृति वक्र में लोच सीमा वह बिंदु है। तो ये लोच सीमा बिंदु क्या होता है? ये वह बिंदु होता है जहां पर जो अगर बाहर को हटा दिया जाए तो मूल लंबाई और आकार को पुनः प्राप्त कर लेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका तीसरा वाला ऑप्शन।